Hello guys, welcome back to another vlog. I hope आप सभी ठीक हैं। बहुत दिनों से हमारा एक ट्रिप प्लान हो रखा था जिसको फाइनली आज हम पूरा करने जा रहे हैं। मैं और मेरी फैमिली जा रहे हैं माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए जम्मू में। यस, और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इस ट्रिप के लिए because पहली बार मेरा ये फैमिली ट्रिप है जिसमें मेरी पूरी कंप्लीट फैमिली जा रही है, वो भी इतना दूर पहाड़ों में। अभी क्या है कि हमारी ट्रेन है ओल्ड दिल्ली Railway station से। अभी हम निकलने वाले हैं और मैं मिलता हूँ आपको स्टेशन पहुँच के। Till then take care, bye bye.
A few moments later.
Hello guys, welcome back to the vlog. So finally हम ओल्ड दिल्ली Railway station पे आ गए हैं और हमारी ट्रेन जो है वो प्लेटफॉर्म नंबर 16 पे है। तो अभी हम उसी तरफ जा रहे हैं और ये साथ में मेरी मम्मा ये रही, मम्मा हाय बोलो, वो मेरी बहन और वो पापा पीछे। अभी हम जा रहे हैं चारों। मास्क कर लिया मैंने ऊपर क्योंकि कोविड का टाइम है, बहुत ज़्यादा सेफ्टी के साथ जाना है। और कुछ इस तरह का माहौल है, ये रहा, ये देख सकते हैं आप। सो बेसिकली क्या हुआ था हमारा, मतलब दिसंबर से प्लान बन रहा था, बट हम मतलब फॉर ड्यू टू कोविड के हमको काफ़ी डर लग रहा था कि कभी लॉकडाउन ना लग जाए ये वो, बट फाइनली हमने प्लान कर लिया और माता रानी ने दर्शन के लिए बुलाया है तो जाएंगे। तो आप सभी मेरे थ्रू दर्शन कीजिएगा और इस ब्लॉग में बने रहिएगा मेरे साथ आगे, क्योंकि आगे बहुत मज़ा आने वाला है सफ़र में। और फैमिली के साथ पहला ब्लॉग है, बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ मैं because पापा के साथ कभी व्लॉगिंग की नहीं है मैंने और पहला ब्लॉग है ये, तो देखते हैं कैसा रहता है सब कुछ। बाकी अगर चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आगे का कंटेंट मिलता रहे टाइम पे। सो गाइज़ अभी देखो मेरी बहन को एक खुराफात आई है, इसीलिए हेलीकॉप्टर वाला कुछ कर रही है रील। देखो ये देखो, देखो क्या हरकतें हो रही हैं। हेलीकॉप्टर। गाइज़ रील का शौक, अगर आपको भी रील का कीड़ा है तो लाइक कर देना वीडियो को। यही कॉमेडी चल रही है यहाँ प्लेटफॉर्म पे। आगे उतर गया भूत, चलो। Hello guys, welcome back. तो हम अपने प्लेटफॉर्म पे पहुंच गए हैं और अब हम जा रहे हैं अपने कोच पे which is B5 और जम्मू मेल हमारी ट्रेन का नाम है। सो मॉर्निंग में पहुंच जाएंगे हम 9:30 बजे तक मोस्ट प्रोबेबली, और दिखाएंगे आपको पहाड़ वादियाँ। और ये मेरी माता मेरे साथ, पापा और बहन आगे जा चुके हैं। तो अब हम जा रहे हैं वहाँ पे। तो मम्मा कैसा फीलिंग आ रहा है? अच्छा फीलिंग आ रहा है, Very nice, मज़ा आ रहा है, ये दे दो।
Very nice.
और तो गाइज़ अभी देखते हैं आगे कैसा सफ़र होता है। अभी तक तो मज़ा आ रहा है। ये खड़े दोनों और यहाँ हमारी सीट।
तो गाइस अपनी ट्रेन फाइनली आ गई है प्लेटफॉर्म पे। ये आ रही, यहीं रह, आन दो आन दो आन दो। गाइस अपनी ट्रेन आ गई। सो गाइस अपनी ट्रेन आ गई है। तो गाइस ऑलमोस्ट बजने वाले हैं रात के 8 और 8:05 की ये ट्रेन का जो जर्नी शुरू होने वाला है जम्मू मेल का। सो अभी आगे देखते हैं कैसा रहता है सफ़र। अभी ट्रेन बहुत ज़्यादा वार्म है बट अच्छा फील हो रहा है अभी फ़िलहाल हमको। तो अभी देखते हैं आगे। अपना कोच भी ऑलमोस्ट फुल हो गया है तो थोड़ी देर में चल देगी। 8 बजे का इसका टाइम है जो स्टार्ट होने है, तो देखते हैं अभी कैसा रहता है। तो ये ऐसा कुछ है अपना मामला, सब बैठे हैं। Mask is mandatory guys. So मैं आपसे मिलता हूँ आगे या फिर मॉर्निंग में कुछ टाइम बाद। Hello guys, welcome back to the vlog. So रात के बज रहे हैं ऑलमोस्ट 10:30 और अब हम जा रहे हैं सोने। सब अपने अपने बर्थ पे जा चुके हैं, मम्मी पापा बहन और मैं ऊपर आ गया हूँ टॉप पे। सो सुबह मॉर्निंग होगी कटरा में, हमारी पहाड़ों में, वादियों में। मैं आपको दिखाऊंगा पूरा व्यूज़। होपफुली सब कुछ अच्छा होगा, एकदम मज़ा आने वाला है बहुत ज़्यादा इस जर्नी में। तो thank you मेरे साथ इस सफ़र तक बने रहने के लिए, और सब्सक्राइब कर लेना अगर आप चैनल पर नए हो, और लाइक भी कर देना वीडियो को। सो मिलते हैं हम मॉर्निंग में एक नए व्यू के साथ। Bye.
One eternity later.
Hello guys, good morning. और ट्रेन की बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रही है, तो फाइनली सुबह उठ गए हैं, फ्रेश हो गए हैं। अब मैं आपको थोड़ा बाहर के नज़ारे दिखाता हूँ कैसे हो रहे हैं। हम जम्मू में एंटर कर चुके हैं ऑलरेडी, और ये देखो व्यू, काले बादल है, घने काले बादल। एंड लिटरली हमको पता नहीं दर्शन हो जाए आज अच्छे से। देखो गाइस, लुक एट this, wow, काले घने बादल।
So guys hope करता हूँ आपको व्लॉग अच्छा लग रहा होगा। अभी सुबह सुबह ऐसी हालत हो रही है हमारी, बिल्कुल अभी जितना फ्रेश हो सके थे हो गए ट्रेन के अंदर, और बाहर के नज़ारे मेरे पीछे हैं। जय माता दी, अच्छे से दर्शन हो जाए आज, बहुत मज़ा आएगा। गाइस देखो क्या औसम हो रहा है मौसम यहाँ का। ये है हमारा जम्मू, बारिश हो रही है फुल और क्लाउड्स है ऊपर फुल, बहुत प्यारा वेदर है। ऐसे में माता वैष्णो जी के, देवी जी के दर्शन करने आए हैं हम। जय माता दी, जय माता दी guys. Hello guys, welcome back to the vlog. So अभी सिचुएशन ये है कि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है कटरा स्टेशन पे। हम अभी अभी उतर चुके हैं और यहाँ बहुत ज़्यादा रेन हो रही है। तो ये देखो पूरा माहौल इधर का, और ये रही मेरी पूरी फैमिली यहाँ पे खड़े हैं, मम्मी पापा। मम्मी हाय बोलो। बहुत ज़्यादा ठंड है इधर। सो गाइस अभी हम देखते हैं एग्जिट पॉइंट से अपना, हमारा होटल पास में ही है, तो वहाँ पहुँचने के बाद आपको बाकी का मैं डिटेल बताता हूँ आपको। तो बने रहिए व्लॉग में मेरे साथ। जय माता दी। <coughs> सो गाइस देखो ऊपर जाने के लिए इन्होंने पूरा लाइन का अरेंजमेंट कर रखा है और लाइन लगा के ऊपर जा रहे हैं ऐसे ऐसे करके पूरा, और डबल वैक्सीन का पूरा अपना डिटेल दिखाना है यहाँ पे। सो धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं, डिटेल देख देख के आगे भेजेंगे सबको। तो ये प्रोसीजर है अभी कोरोना के टाइम पे, बाकी मैं आपको डिटेल बताता रहूँगा आगे। जय।
अपने थे।
हाँ सो गाइस ये आ गए हैं हम स्टेशन पे। ये रहा पूरा अपना इतना प्यारा स्टेशन है और ये सामने पूरा कटरा का व्यू आ रहा है। एग्जिट कर दिया है हमने, कोविशील्ड की अपनी दिखा दिया डोज, डबल डोज सर्टिफिकेट।
अब यहाँ से ऑटो स्टैंड से ऑटो ऑटो लेके आगे निकलते हैं। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, बारिश हो रही है गंदी वाली। तो गाइस अभी आगे देखते हैं कैसे कैसे जाएंगे, अम्ब्रेला निकालते हैं हम और पहुँचते हैं होटल किसी तरह। वो मिलता हूँ मैं आपसे बाद में।
तो देख के और ऊट पटांग नहीं करता है।
ये है, इसकी दुकान पे है। सो गाइस रेन हो रही है बहुत गंदी वाली यहाँ कटरा पे, चारों तरफ बारिश ही बारिश हो रही है। Hello guys, welcome back to the vlog. So finally हम होटल पहुंच गए थे टाइम पे अपना, और मैंने पूरा फ्रेशन अप सब कुछ कर लिया है। और हमारा होटल नारायण है, जिसका होटल का नाम है हमारा, जो हमने बुक किया था। सो ये इस तरह का कुछ दिखता है होटल मेरा। तो गाइस कुछ इस तरह का है अपना रूम, देख सकते हैं आप, पूरा सब कुछ काफ़ी नीट एंड क्लीन है। सो ये मैंने ट्रिपल बेडरूम वाला लिया है फैमिली के लिए पर्पज़ से। So it's fine, it's a nice room. So guys अगर आपको भी कुछ इस तरह का रूम लेना है तो आप ले सकते हैं। यहाँ पे होटल नारायण है इसका नाम, और ये यहाँ से 1 किलोमीटर दूर है अपना, जहाँ से एंट्री पॉइंट है हमारा वैष्णो देवी के दर्शन का जो होता है। सो अभी हम निकल रहे हैं और अब आपसे मैं बीच में मिलूँगा सफ़र के, जब एंट्री पॉइंट पे पहुँच जाऊँगा वहाँ पे, एंड मैं धीरे धीरे पूरा व्लॉग कवर करूँगा। सो I hope आप सभी को अच्छा लग रहा होगा व्लॉग, एंड लाइक कर देना अगर पसंद आ रहा होगा content. Till then take care, bye bye. So guys यहाँ पे सब जादू बने हुए हैं, देखो ये देखो यहाँ पे अंदर मदर फादर मेरी सब, ये है मेरी बहन, और मेरे को तो दिखा दे। इधर गाइस मैं जादू बन चुका हूँ। यो गाइस देखो मैं जादू बन चुका हूँ। यहाँ का मौसम देखते हुए हमको ये पहनना पड़ा, और पूरा ब्लॉग मैं अब जादू वाले कपड़ों में ही करने वाला हूँ। बारिश से बचने का रामबाण इलाज। और गाइस एक चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको, देखो वहाँ पे देखो ऊपर, आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ, देखो वहाँ पे स्नो दिख रही होगी आपको, वो वहाँ पहाड़ पे वो वहाँ पे स्नो है। ये देखो वो मेरे मम्मी पापा सबने अलग अलग कलर के पहने हैं, सब महान आदमी है। मामा मामा
बाण गंगा टेम्पो।
यो, अरे मम्मा के मैच हो गए ग्लव्स के साथ।
चलो
पापा, और ये हैं हम।
आराम से।
पापा पैदल जाना है।
नहीं ऐसे चक्कर कर लो और पूछ लो क्या रुपये लगा।
गाइस बाण गंगा तक हम जा रहे हैं ऑटो से, और उसके बाद वहाँ से एंट्री चालू करेंगे अपनी, और मिलता हूँ मैं आपको वहीं पे पहुँच के।
चर वाले क्या रुपये लेते हैं भैया? सर 1250 आने जाने के।
इस सामने आ गया है हमारा ट्रैकिंग पॉइंट, इसको बोलते हैं फ्रिस्किंग पॉइंट आल्सो। ये रहा।
हेलीकॉप्टर के 10.5
गाइस व्यू देख रहे हो? अरे यहाँ पे एक फ़ोटो क्लिक करवा लेना अपनी सब, बहुत प्यारा वो हो रहा है।
डंडी ले ले, डंडा ले ले संदीप भाई।
सो गाइस हमने चढ़ाई चालू कर दी है, पीछे से वो एंट्री पॉइंट था और अब हम चल रहे हैं आगे और यहाँ से डंडी ले लेंगे सब, एक एक स्टिक चाहिए पेरेंट्स के लिए। भैया कितने की दे रहे हो डंडी? हाँ। सो गाइस ये 1253 को हमने चढ़ाई चालू की है और 2500 स्टेप्स चले हुए हैं मैंने। अब आगे देखते हैं सफ़र कैसा रहता है। जय माता दी। चलो मिलता हूँ गाइस आगे मैं आपको। सो गाइस सफ़र अपना हो गया है चालू। पापा और पूजा धीरे धीरे आ रहे हैं लग रहा है। चलती रहो, धीरे धीरे चलती रहो। सो गाइस ये है मैं और ये है मेरी माता। हम चल रहे हैं धीरे धीरे पहिया पहिया। मम्मा जोर से बोलो जय माता।
हाँ, जय माता की।
सो गाइस देखो सब रेनकोट पहन पहन के जा रहे हैं आज, और मैं बारिश में व्लॉगिंग कर रहा हूँ। वाह। सो गाइस ऊपर बर्फ़ है, हमको यहाँ से सूत्रों से पता चला है अपने कि ऊपर बर्फ़ पड़ी हुई है और बहुत अच्छा मौसम हो रहा है ऊपर की तरफ, बट नीचे बारिश है तो थोड़ा इशू है लोगों को जाने में, because हम ऐसे जादू बन चुके हैं सब अलग अलग तरीके के, डिफरेंट टाइप ऑफ जादू। ये देखो गाइस थोड़ा और जूम आउट करता हूँ, तरह तरह की शॉप्स। मम्मी रुक जाओ एक सेकंड, कोने में पीछे को हो जाओ यहाँ। वो गाइस देखो ये आ रहे पापा, ये आ रहे धीरे धीरे मंदे मंदे। सही है पापा, चल पा रहे हो धीरे धीरे? चलो
तुम चलते रहो आगे, अभी मिलते रहो।
हाँ हम ऐसे धीरे धीरे चलते रहेंगे। आओ मम्मी हम आराम से चल लेते हैं बात करते करते। देखो जय माता की। देखो उधर को चलो, उधर को, उधर को। हाँ। सो गाइस बहुत पानी है सारे में, ये देखो फ़ोन लिटरली गाइस मेरा भीग गया है जस्ट because of vlogging. आज मेरे फ़ोन का वाटरप्रूफ टेस्ट हो रहा है। धीरे धीरे चढ़ना मम्मा, वरना सांस फूल जाएगी। देखो ये फ़ोटो क्लिक करने का गाइस आपको पता ही है, यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करा लो, आप कश्मीरी कली बन जाओ। अरे मम्मी सांस फूल जाएगी सीढ़ियों से तुम्हारी, हैं? ये देखो गाइस मेरी मम्मी सीढ़ियों से जाना चाह रही हैं, बट हम नहीं जा सकते because पापा भी है साथ में और वो धीरे धीरे चल रहा है। घोड़े की मेहनत होती है तो घोड़े को पुण्य मिल जाता है चढ़ाई करने का,
अगले दिन ये कच्चा बनेगा, वो घोड़े बनेंगे।
बस। तो गाइस आज बहुत ज़्यादा मौसम मस्त हो रहा है, इतना मस्त हो रहा है कि हम बारिश में भी इंजॉय कर रहे हैं because family के साथ हैं। सो गाइस मिलता हूँ मैं आपसे थोड़ी देर में। ये मेरी माता और इनके पीछे देखो हमारा व्यू वादियों का, क्या घने घने काले बादल हैं गाइस, और अभी भी बूंदें हो रही हैं, बारिश हो रही है। पापा और बहन पीछे हैं, आ रहे हैं, काफ़ी स्लो आ रहे हैं वो। ये देखो गाइस बर्फ़ दिखाते हैं आपको जूम करके। ये देखो गाइस बर्फ़ के नज़ारे दिख रहे हैं। भैया 40 वाली प्लेन है, वेजिटेबल है? 40 प्लेन है और वेजिटेबल कर दो, वेजिटेबल करो। गाइस मैगी खाने का प्लान हो रहा है पहाड़ पे आगे, और ये बैठे मेरे तीन बहादुर शेर, मम्मी पापा बहन। पापा थक चुके हैं बहुत ज़्यादा, मम्मी अभी नहीं थकी है, एवरेज है, जय माता की। और ये तो कंकाल है, इसको तो फ़र्क नहीं पड़ता, ये नहीं थकी, ये मैगी खा के अभी दौड़ लगाएगी। और यहाँ पे हम खा रहे हैं बर्फ़, देखो ऊपर, मोटिवेट रहो। अगर नसीब अच्छा रहा तो हमारे सामने स्नोफॉल हो सकता है आज, बारिश रुकते ही स्नोफॉल हो सकता है। Let's see. Guys अपनी मैगी बन गई, ये 2 चम्मच डाल दो, एक और डाल दो। और ये है गाइस माहौल, ये देखो कितनी सारी चीज़ें, मैगी फ्रूटी सब है यहाँ पे।
सो गाइस मैं आपको मैगी खा के ऊपर चलते हुए मिलता हूँ। Take care, bye bye. So guys ये चरण पादुका मंदिर है, ये हमारा पहला स्टॉप पॉइंट है, यहाँ पे रुके हम। सो बेसिकली इस मंदिर की ये मान्यता है कि यहाँ पे जब माता रानी आई थी तो उन्होंने मतलब यहाँ पे विश्राम किया था थोड़ी देर, हाँ विश्राम किया था, और ये अनुमान लगाया था कि भैरव तक पहुँचने के कितना समय लगेगा उनको। जो माता रानी कृपा करो। सो गाइस दर्शन कर लीजिए मेरे थ्रू, जय माता दी। तो गाइस मैं आगे ऐसे ही आपको दिखाता रहूँगा, दर्शन कराता रहूँगा जगह जगह के। ये देखो, और गाइस मौसम देखो आप, क्लाउड क्लाउड हो रहा है सारे में। जोर से बोलो, सारे बोलो, आवाज नहीं आई। जय माता दी, जय माता दी गाइस। सो गाइस देखो बहुत बारिश हो रही है, इतनी बारिश में भी माता रानी के दर्शन करने जा रहे हैं, इसे कहते हैं डेडिकेशन। I hope Mata Rani impress हो जाए और हमारी सारी टेंशन दूर कर दे, लाइफ में जो भी है दुख दर्द सब। देखो गाइस कितनी बारिश है, मतलब मैं और मेरा फ़ोन बार बार भीगते हैं, बार बार सूखते हैं, मतलब अंदर से। फ़ोन तो खैर सूख जाता है पॉकेट में जाके, बट मैं इस रेन कोट की वजह से, रेन कवर की वजह से बचा हुआ हूँ जितना बचा हूँ अब तक। और गाइस ये देखो मम्मा, ये पॉइंट है, यहाँ पे मैं 5-6 साल पहले आया था, मुझे अब याद है। देखो गाइस, ओ गाइस इसमें देखो पानी आया कैमरे पे, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो मैं मिलता हूँ आपको थोड़े टाइम बाद।
मैं तो यहाँ 6 महीने में आती रहती हूँ।
बहुत बढ़िया मेरे शेर। गाइस व्यू, और ये हमारी फैमिली आ रही है। जोर से बोलो जय माता दी, जोर से बोलो जय माता दी। सो गाइस पहला शॉर्टकट हमने मारा सीढ़ियों वाला,
कहाँ जाना? थोड़े से जिन भी।
यहाँ बैठ जाओ यहाँ। सो गाइस बेंच एरी। सो गाइस हम यहाँ पे थोड़ा सा हॉल्ट लेंगे अब, और इसी तरह यात्रा पूरी करेंगे अपनी। माता रानी हमको शक्ति दे यात्रा पूरी करने की। जय माता दी।
जय माता दी, जय माता दी।
गाइस देखो छोटे बच्चे माता रानी की <laughs> अरदास लगाते हुए। <laughs> Very nice. Guys यहाँ बहुत सारे बंदर हैं, मैं बंद कर रहा हूँ वीडियो थोड़ी देर के लिए।
जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
गाइस व्यू देखो यहाँ से, ओ भाई वहां से आए हम नीचे से, देख रहे हो गाइस, ऑसम है ना। देखो क्या बर्फ है ऊपर, दिख रहा है? अरे ये स्नो क्यों नहीं दिख रही? ये देखो guys, trying to show you. यार यहाँ स्नोफॉल हो सकता है, पता है, बारिश रुक जाएगी तो स्नोफॉल हो जाएगा। गाइस देखो गजब, वेरी ब्यूटीफुल मैन। गाइस ये बहुत ज़्यादा इंक्लाइंड है, ऊपर को है। सो गाइस होप कर रहा हूँ आपको ये व्लॉग अच्छा लग रहा होगा and if you like it give it a thumbs up and channel को सब्सक्राइब कर लेना अगर चैनल पर नए हो। गाइस बहुत एफर्ट लगते हैं वैष्णो देवी माता के दर्शन करने के लिए, बट हम उनके दर्शन के लिए कुछ भी करेंगे। सो गाइस अगेन जय माता दी। सो गाइस ये देखो आपको सामने एक बोर्ड दिख रहा होगा, ये भवन इधर से अगर हिमकोटी मार्ग से जाओगे तो आपको 5.5 किलोमीटर पड़ता है, और अगर हाथामत्थी वाले से जाओगे होते हुए हाथामत्थी वाले से तो 6.5 किलोमीटर पड़ता है बेसिकली। तो ये है, तो हम इधर वाले में ही जाएंगे, हम जाएंगे यहाँ से हिमकोटी मार्ग से। तो ये वाला रास्ता है अपना और इधर से ही जाएंगे। अभी अपनी बैटरी कार तो ट्राई कर रहे हैं बट वो ऑनलाइन वालों को ही दे रहे हैं, तो let's see देखते हैं क्या होता है आगे भी। तो ये चेक पोस्ट है छोटी सी आगे, इसको क्रॉस करके आगे जाना होता है आपको। चलिए गाइस मैं मिलता हूँ, बहुत मंकीज़ है यहाँ पे। सो गाइस ये नया हिमकोटी मार्ग है, और ये रास्ता जब जैसे ज़्यादा पानी वानी आता है ना तो सेफ्टी रीजंस की वजह से बाद में बंद कर देते हैं। तो अभी ये बंद होने वाला है थोड़ी देर बाद, तो हम जल्दी से इसे निकल रहे हैं यहाँ से ताकि हमको फ़ायदा हो जाए इस चीज़ का। तो वहाँ से पीछे से एंट्री बंद कर देंगे लोगों की, जो जो भी आ रहा है उसको अलाउ कर रहे हैं। तो ये शॉर्टकट है, मतलब छोटा रास्ता है ये, इससे हम भवन जल्दी पहुँच जाएंगे बहुत। तो गाइस अब जल्दी से भवन पहुँच के दर्शन करते हैं। 5 किलोमीटर बचा है मैक्स।
अभी 5 किलोमीटर बाकी है।
सो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। गाइस देखो ये कुछ इस तरह इन्होंने टीन शेड लगा के ना पूरा कवर कर रखा है। मैं दिखाऊँ ना आपको, ये देखो पूरा, और बहुत सही है because बारिश के टाइम में ना बहुत फ़ायदा होता है इस चीज़ से। ये देखो गाइस ऊपर पूरा अच्छा कर रखा है काफ़ी। बस ये है कि बारिश देखो अभी कितनी आ रही है यार, हम आराम से जा रहे हैं बिना बारिश में भीगे, वरना हालत ख़राब हो जाती है। दूसरी चीज़ ये है कि बस खाने का कोई स्टॉल नहीं दिख रहा अच्छा सा, मुझे नहीं पता क्यों नहीं है। इतना कुछ कर दिया तो ये भी कर देना चाहिए था फैसिलिटी।
आपने कैमरे नहीं दिता है ना 4-5 दिता।
तो गाइस ये देखो हमारी हालत कैसी हो गई है। मेरे पीछे चल रहे हैं पापा जी। पापा जय माता दी। सो गाइस व्लॉग अच्छा लग रहा है, familyvlog मेरा, तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। और गाइस ये देखो कितने लोग मेहनत से दर्शन लेने के लिए माता रानी के जा रहे हैं ऊपर। सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे आके मेरी खांसी ठीक हो गई, मतलब सारे रास्ते मुझे बहुत खांसी हो रही थी, बट यहाँ आके मैं एकदम एब्सोल्युटली फाइन हो गया। It's magic, clean air होने के फ़ायदे हैं। सो मार्ग बहुत अच्छा है। देखो कितनी बर्फ़ है यहाँ। ओ वाह, स्नो ही स्नो। आगे चेयर है पापा। गाइस देखो कितनी बर्फ़ है। एंड ये वो है जहाँ से आप हेलीकॉप्टर पकड़ते हैं जाके, हेलीकॉप्टर के लिए जो है। बस अब हम ऑलमोस्ट पहुँच ही गए हैं, कुछ ऐसी 700-800 मीटर रह गया है। सो गाइस हमने 4 चेक पोस्ट क्लियर कर दिए हैं। ये देखो गाइस अब कैसा रास्ता आ गया है और ये हम चल रहे हैं, मैं और पापा। पीछे है पापा मेरे। जय हो माता रानी की।
गाइस देखो चट्टाने, तो हो सके तो आपके अगर ऊपर चट्टाने हैं ना तो बारिश है, हम इसलिए इधर को चल रहे हैं, थोड़ा बड़ा बच के चलो because चट्टान के ऊपर से तो पत्थर निकल जाएंगे फिसल के। ये देखो ऐसे हैं चट्टाने। पापा आ रहे हैं। सो दोबारा टीन आ गई है। सो फाइनली हम पहुंच गए हैं guys, almost there. Huge success for me and my family. Hip hip hurray guys, जय माता दी। अब अच्छे से दर्शन हो जाए बस। रात के बज रहे हैं 7:30 गाइस, 7:30। -5 डिग्री है टेम्परेचर इस टाइम अराउंड, और सब कुछ चिल्ड है, फ्रीज। वो देखो बर्फ़, वो देखो वहाँ पे बर्फ़, जहाँ देखो बर्फ़ ही बर्फ़। और भैरव बाबा पे तो बर्फ़ अभी भी हो रही है, रात को स्नोफॉल के चांसेस हैं। बहुत ठंडा है गाइस, मंकी भी बहुत हैं। दर्शन कर लो। ये देखो सामने भव्य माँ का दरबार। ओहो जय माता दी। ये देखो गाइस, फाइनली हम पहुंच गए। We did it guys, very very happy, proud moment. जय माता दी। सारी अचीवमेंट पूरी कर ली, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी ये। सो गाइस मैं मिलता हूँ थोड़ी देर में, मम्मी आगे हैं हमारी, उनसे मिल के मैं आपको मिलता हूँ। देखो कितनी बर्फ़ है यहाँ पे ऊपर आके। चलो चलो यहाँ पे करो ना, क्या हुआ, कितने करवा के? अरे यहाँ खड़ी हो जाओ, चलो एम्बुलेंस आने दो। गाइस यहाँ से आप भेंट का प्रसाद ले सकते हो, तो हमने लिया है ये, जैसे मैंने लिया है ऐसे ही, और फैमिली ने भी लिया है एक। और ये लॉकर है। गाइस देखो कितनी बर्फ़ जम रहा है पानी, ये देखो, शिट कितनी बर्फ़ है गाइस, सुन्न हो चुका है पैर पूरा, नीचे से जूते।
फिसल रही है ये तो बहुत फिसल रहा।
और ये देखो गाइस, देखो, ओ शिट, आराम आराम से चलो, धीरे धीरे चलो। देखो गाइस ये देखो कितना जम गया पानी।
गाइस यहाँ पे डॉर्मिटरी रूम है, ये मिल जाते हैं आपको सिंगल ऑक्यूपेंसी 150-200 रुपये। अभी पीक पे है मौसम तो महंगा होगा। देखो गाइस कितनी बर्फ़ है, देखो पूरा ऊपर। बस स्नोफॉल होने की देरी है, अभी बूंदाबांदी हो रही है। गाइस होप कर रहा हूँ आपको व्लॉग अच्छा लग रहा होगा, लाइक कर देना इसको एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल पर नए हो तो।
ले जाऊंगा एक।
ये देखो गाइस कितनी बर्फ दोनों साइड, ऐसा लग रहा है कहाँ कुल्लू मनाली में आ गए। ओ भाई ये देखो वहाँ सारे में बर्फ है, देख रहे हो। वॉशरूम की भी सुविधा है गाइस आपको अगर जाना है तो। पुलिस चेक पोस्ट। ये गाइस सारा खाने के पॉइंट्स हैं बहुत सारे। ये है लाइन दर्शन के लिए है ना। चलो गाइस लाइन देख रहे हो कितनी लंबी है। सो गाइस अब हम लॉकर में सामान रखने जा रहे हैं और उसके बाद दर्शन करके मैं आपसे मिलता हूँ बाद में। So till then take care, bye bye. ये देखो लाइन कितनी बड़ी है, बाप रे।
2,000 years later.
Hello guys, welcome back to the vlog. So Mata Rani के बहुत अच्छे दर्शन हो गए हमको, बहुत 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 मज़ा आया। We were very lucky कि इतने अच्छे दर्शन हो गए। कम से कम 5-6 मिनट हम खड़े रहे हैं वहाँ पे, बहुत प्यारे दर्शन हो गए। जय माता दी। और अब हम जा रहे हैं अपने सफ़र में आगे नीचे की तरफ, देखते हैं कैसा रहता है अपना सफ़र। धीरे धीरे चल रहे हैं, सब थक चुके हैं। सो हम जो पुराने वाले रास्ते से नीचे आ रहे थे तो देखो लिटरली मनाली हो रहा है यहाँ पे, देखो बर्फ बर्फ, कितनी स्नो। ये एक one of the best view दिख रहा है मुझे यहाँ से जो अब तक मिला है। लिटरली मनाली वाला फीलिंग आ रहा है गाइस।
अपने को जाना किधर से? ये कहाँ जा रहा है?
So guys, hope करता हूँ व्लॉग अच्छा लगा होगा आपको, लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना एंड जय माता दी लिख देना कमेंट सेक्शन में। More power to my channel guys. Way to Katra.
One eternity later.
Hello guys, good morning and welcome back to the vlog. So अभी सुबह हो गई है नेक्स्ट डे की, अब हमारे घर जाने का टाइम आ गया है फाइनली। और सफ़र बहुत अच्छा था, बहुत ज़्यादा थकान हो गई थी बट अल्टीमेटली बहुत अच्छा जर्नी रहा। माता रानी के दर्शन हो गए, सब कुछ अच्छे से हो गया। अब मॉर्निंग में अभी मम्मी और मैं पापा के साथ, तीनों के साथ हमने जाके शॉपिंग कर ली है। थोड़ा अपना वही जो होता है प्रसाद ये सब और थोड़ा सा बेसिक चीज़ें। मैंने ये मफलर भी ख़रीदा है यहाँ से ही, काफ़ी अच्छा है वुलन में। और बाकी सब कुछ अच्छा है। अब सीधा हम जाएंगे स्टेशन के लिए, निकलेंगे अपना, और हमारी वहाँ पे ट्रेन है दोपहर 2 बजे की। फिर ट्रेन पकड़ के और घर के लिए निकलते हैं। So thanks for watching guys, और मैं बस आपको स्टेशन पहुँच के एक बार मिलूँगा। बाकी सब तो कुछ ऐसा कुछ खास है नहीं दिखाने के लिए। और बाकी लोकल मार्केट का आपको पता ही है कि यहाँ पे सब वही मिलता है, भगवान से रिलेटेड अपना स्पिरिचुअल चीज़ें मिल जाती हैं और प्रसाद मिल जाता है, जैसे मुरमुरे और ये हो गए, अखरोट, ये सब नॉर्मल चीज़, तो वही लिया हमने, तो it's nothing new. बाकी thanks for watching guys this vlog and like कर देना, सब्सक्राइब कर देना अगर आपने नहीं किया चैनल पर, अगर नए हो तो। Till then take care, bye. So guys देखो सामने ऊपर वो जो पहाड़ दिख रहा है ना आपको, वो देखो, वो उसमें बर्फ़ दिख रही थी अभी तक, अब पूरा ढक गया है वो, तो अभी कुछ भी नहीं दिख रहा, पूरा वाइट हो गया है। बैठो, नहीं मैं आगे बैठ जाऊँगा। सो अभी बाहर वापस जा रहे हैं हम Railway station, तो वहीं निकल रहे हैं। अब मैं वहीं मिल के पहुँच के आपको मिलता हूँ। Till then take care, bye bye.